Welcome students, S B V M school. Topic है modals class ninth part five. आज हम मॉडल मस्ट के बारे में जानकारी प्राप्त करने जा रहे हैं। इसका पहला टॉपिक है कंपल्सन। पहला पॉइंट है कंपल्सन। कंपल्सन का मीन्स है अनिवार्यता, यानी कि बहुत ज़रूरी। जैसे नेसेसिटी होता है, इसी प्रकार से कंपल्सन भी कंपलसरी से बना है। तो यहाँ कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी अनिवार्य कार्य होता है तो उसके लिए मॉडल सूचक शब्द मस्ट का प्रयोग किया जाता है। इसको हम सेंटेंस के द्वारा समझाएंगे। You must have a licence to drive a vehicle. अब यहाँ ये कहना चाहता है कि आपको वाहन चलाने के लिए आपके पास लाइसेंस का होना ज़रूरी है, यानी कि होना चाहिए। अब चाहिए के अर्थ में शुड का प्रयोग आता है, परंतु ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि लाइसेंस होना एक बहुत ज़रूरी बात है, इसलिए यहाँ मॉडल मस्ट का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट सेंटेंस है every employee must follow rules. प्रत्येक कर्मचारी को नियमों का पालन करना चाहिए, यानी कि कर्मचारी अगर किसी भी किसी भी ऑफिस में, कार्यालय में मतलब या कहीं भी कार्य करता है तो जो भी वहाँ के नियम कायदे होते हैं उन्हें उसका पालन करना ज़रूरी होता है। तो उस सेंटेंस को बनाने में हमेशा मॉडल मस्ट का प्रयोग किया जाता है। दूसरा पॉइंट हमारा है लॉजिकल नेसेसिटी, यानी कि तर्क आधारित नेसेसिटी, अनिवार्यता, और स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी। पॉसिबिलिटी संभावना तो है लेकिन स्ट्रॉन्ग है। अब कैसे है इसको हम सेंटेंस के द्वारा समझते हैं। The lights are on, somebody must be in the room. अब यहाँ ये कहना चाह रहे हैं कि लाइट जल रही है, यानी कि रोशनी, यानी कि लाइट जल रही है, तो किसी ना किसी को कमरे में होना चाहिए, यानी कि लाइट जलना इस बात को संकेत कर रहा है कि कोई ना कोई रूम में है। तो इसलिए यहाँ स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए मॉडल मस्ट का प्रयोग किया गया है। अगला सेंटेंस है he must have missed the train. अब यहाँ ये कहता है कि उसकी ट्रेन छूट छूट गई होगी, यानी कि छूट चुकी होगी। तो इस बात को यहाँ बताने के लिए मॉडल मस्ट का प्रयोग किया गया है। अब तीसरा पॉइंट इसका आता है स्ट्रॉन्ग सजेशन या एडवाइज। हमने पहले भी एडवाइस के बारे में बात की थी, शुड में भी शुड मॉडल जब आता है उसमें भी एडवाइस की बात होती है, लेकिन वहाँ जो एडवाइस होती है वो सिंपल एडवाइस होती है, परंतु यहाँ जो एडवाइस दी जाती है वो बहुत स्ट्रॉन्ग एडवाइस होती है और हम, हमारी कोशिश ये होती है कि हमारी बात का सामने वाले पे पूरा असर हो। उसमें जब ये स्ट्रॉन्ग एडवाइस या स्ट्रॉन्ग सजेशन दर्शाया जाता है तो वहाँ मॉडल मस्ट का प्रयोग किया जाता है। सेंटेंस के द्वारा देखते हैं, you are seriously ill so you must go to hospital. अब ये कहता है कि तुम सीरियसली इल हो, बहुत ज़्यादा गंभीर रूप से बीमार हो, इसलिए तुम्हें अस्पताल यानी कि हॉस्पिटल जाना चाहिए। अब यहाँ थोड़ा, थोड़ी बहुत बीमारी होती है तो हम कहते हैं कि जाना चाहिए तो शुड का प्रयोग होता है, परंतु ये यहाँ दर्शा रहा है कि सीरियसली यानी कि गंभीर रूप से वह बीमार है, इसलिए उसका हॉस्पिटल जाना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ होगा कि जाना चाहिए तो मॉडल मस्ट का प्रयोग होगा। नेक्स्ट सेंटेंस है, she must work hard to be in the merit list. तो ये कहता है मेरिट लिस्ट में आने के लिए उसे, जो भी है लड़की, उसे कड़ी मेहनत करनी चाहिए। यानी कि अगर मेरिट लिस्ट में उसे आना है, वो मेहनत तो कर रही है लेकिन कड़ी मेहनत करेगी तभी वो मेरिट लिस्ट में आ सकती है। तो ये एक स्ट्रॉन्ग एडवाइस है कि उसकी मेरिट लिस्ट में उसकी कड़ी मेहनत ही रंग ला सकती है कि वो मेरिट में आए। अब हम नेक्स्ट सेंटेंस की ओर चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ड्यूटी। ड्यूटी का मतलब होता है कर्तव्य। अब यहाँ कर्तव्य है, पहले में हमने बताया था कि शुड में मॉरल ड्यूटी यानी कि नैतिक कर्तव्य। अब यहाँ हम कर्तव्य की बात कर रहे हैं। अब कैसे सेंटेंस के द्वारा समझते हैं। We must obey the laws of our country. We must obey यानी कि अब हमें क्या कहता है कि हमें अपने देश के कानूनों का पालन करना चाहिए। ये हर नागरिक का कर्तव्य है कि वो देश के जो कानून बने हुए हैं उनका पालन करे। अब वहाँ उनका उल्लंघन करने पर उस वो सज़ा का हकदार होता है। तो यहाँ पालन करना चाहिए, यानी कि उसका फ़र्ज़ बनता है, उसका कर्तव्य बनता है कि वो उन नियमों का पालन करे। इसलिए यहाँ मॉडल मस्ट का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट सेंटेंस है, you must respect your teachers.
अब ये कहते हैं कि तुम्हें अपने अध्यापकों का सम्मान करना चाहिए। टीचर्स, अध्यापक बहुत सम्मानित दर्जा होता है और प्रत्येक स्टूडेंट का ये फ़र्ज़ होता है, ये कर्तव्य होता है कि वो उनका सम्मान करे। वैसे तो माता पिता का सम्मान करना भी होता है, लेकिन वो मॉरल ड्यूटी में आता है और लेकिन ये अगर अध्यापकों का सम्मान कर रहा है, अपने गुरुजनों का सम्मान कर रहा है, तो वो उसका कर्तव्य कहलाता है और वहाँ मॉडल मस्ट का प्रयोग किया जाता है। अब हम चलते हैं मस्टन, यानी कि मस्ट नॉट प्रोहिबिशन। पहला पॉइंट है इसका, बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है। प्रोहिबिशन के लिए हमेशा मॉडल मस्ट नॉट का प्रयोग किया जाता है। इसका मीन होता है निषेध, यानी कि मना करना, वर्जित है। इसके संबंध में सेंटेंस है, you mustn't park your vehicle here. तुम अपने वाहन को यहाँ पार्क नहीं करना चाहिए, यानी कि तुम्हें अपने वाहन को यहाँ पार्क नहीं करना चाहिए। अब यहाँ क्या होता है कि आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत सी ऐसी जगह होती हैं जहाँ पर कि हम अपनी स्कूटर, वाहन, कार कोई भी है उन्हें खड़ा नहीं कर सकते, तो वहाँ लिखा होता है कि यहाँ वर्जित है, निषेध है। तो उसके लिए यदि सेंटेंस बनाया जाएगा तो वहाँ हमेशा मॉडल मस्टंट का प्रयोग किया जाएगा। इसी प्रकार नेक्स्ट सेंटेंस है, you mustn't enter the office without permission. वैसे तो कोई भी ऑफिस होता है उसमें बिना परमिशन के जाना उचित नहीं होता, परंतु कुछ ऐसे ऑफिस होते हैं जहाँ बिल्कुल ही सख्ती से मनाही की जाती है कि यहाँ आना मना है। तो इसलिए वो यहाँ कह रहा है कि आपको बिना अनुमति के कार्यालय में प्रवेश नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहाँ निषेध लिखा हुआ है, प्रोहिबिशन यानी कि वर्जित है। तो जहाँ वर्जित या निषेध होता है वहाँ मॉडल मस्ट नॉट का प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ ये हमारा मस्ट मॉडल समाप्त होता है। अब हम अगले मॉडल की ओर चलते हैं।